अस्सलाम वालेकुम ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Well, हमारा जैसे आप लोगों को पता है कि English language course का आज थर्ड डे है और जो हमारी इसकी सब कैटेगरी listening है उसका आज फर्स्ट लेक्चर है। सो listening बेसिकली एक ऐसी स्किल है या एक ऐसा आर्ट है जिसे बहुत से लोग इग्नोर कर देते हैं communication में। हालांकि communication में listening बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। सिर्फ बोलना ज़रूरी नहीं है, सुनना भी ज़रूरी है। As communication is a two way street, ठीक है, वो दो तरफा सड़क है। अगर हमने कुछ बोलना सीखना है तो हमने सुनना भी सीखना है। हमें अगर बोलना आना चाहिए तो सुनना भी आना चाहिए, ठीक है। So are you ready to listen? Let's start it. सबसे पहले हम ये देखते हैं कि listening होता क्या है, ठीक है। What is listening? So listening is the ability, ये हमारी बेसिकली क्या है, it's an ability, हमारी कुव्वत है, हमारी सलाहियत है to accurately receive and interpret messages in the communication process. हमारा जो communication का जो प्रोसेस है, हम जो बातचीत कर रहे हैं, ठीक है, उसके दौरान जो नेक्स्ट पर्सन है जिससे हम बात कर रहे हैं उसने क्या बोला है उसे एक्यूरेटली रिसीव करना, ठीक है, और उसके बाद उस बोलने में, उन अल्फाजों में, उन लफ्ज़ों में उसका मैसेज क्या था, उस मैसेज को सही से समझना, ये है बेसिकली listening, ठीक है। सो ठीक है, वो आ, सुनना हमारे पास listening हो गया। तो listening इम्पॉर्टेंट क्यों है? Why is listening important? यहाँ पे कुछ मैंने इसके इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हैं। The very first one is understanding. Understanding का क्या मतलब होता है? समझना, ठीक है, किसी भी चीज़ को समझना, अंडरस्टैंड करना कहलाता है। तो अंडरस्टैंडिंग के लिए, मैसेज को समझने के लिए listening बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे सामने एक पर्सन बोल रहा है, पिछले एक घंटे से बोल रहा है, ठीक है, और हमने उसे सुना ही नहीं है, listening की जो स्किल है इसे प्रैक्टिस ही नहीं किया, तो क्या हमें कोई फ़ायदा होगा? क्या हम उसकी बातों को समझ पाएंगे? बिल्कुल नहीं। जब तक हम सुनेंगे नहीं तब तक समझेंगे कैसे, ठीक है। Second point is effective communication, यानी communication कहते हैं ना गुफ्तगू को, तो इफ़ेक्टिव मौसर गुफ्तगू के लिए, ठीक है, उसके लिए हमें listening बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो उसमें हम बोल तो ठीक है बहुत अच्छा रहे हैं, लेकिन अगले बंदे ने जो हमें बात किया है, जो क्वेश्चन किया है, ठीक है, उसका आंसर देना भी तो ज़रूरी है, तभी हमारी communication इफ़ेक्टिव इफ़ेक्टिव होगी ना। तो उसका आंसर देने के लिए ज़रूरी है कि हम उसे सुनें। तो जब हम उसे सुनेंगे तभी हम उसे आंसर करेंगे। तो इस तरह से हमारी जो communication है वो इफ़ेक्टिव होगी।
Third point is relationship building. जब हमारी कम्युनिकेशन इफ़ेक्टिव होगी तो उससे क्या चांसेस हैं कि हमारे जो रिलेशंस हैं वो अच्छे बिल्ड होंगे, ठीक है। यानी हम अगर किसी से सही एक्टिव होके बातचीत कर रहे हैं, बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा ना अगले पर्सन पे, उससे क्या होगा कि हमारा एक अच्छा रिलेशन बिल्ड होगा उनसे, ठीक है। Next point is problem solving. Problem solving इस वे में कि आ, कोई भी हमें मसला हुआ है तो हम दूसरे आ, अगर हमें कोई राय दे रहे हैं कि ये बेटर वे है ये चीज़ करने का, ठीक है, तो वो जब तक हम सुनेंगे नहीं तब तक हम उसे सही से सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए जो बाकी सबके पॉइंट्स हैं, जो आ, बाकी सारे सजेशंस हैं, हम उन्हें सुनेंगे, उन्हें सुनने के बाद हम इम्प्लीमेंट करेंगे और जब इम्प्लीमेंट करेंगे तो हमारी जो प्रॉब्लम है वो अच्छे वे में सॉल्व हो जाएगी, उसका एक अच्छा सोल्यूशन मिल जाएगा हमें, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, कॉन्फ्लिक्ट्स क्या होते हैं? बेसिकली झगड़े होते हैं, ठीक है, कोई बहस हो गई, कोई झगड़ा हो गया, तो उनको सॉल्व करने के लिए, रिजॉल्व करने के लिए भी listening इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल, दो लोगों के दरमियान झगड़ा हुआ है किसी भी बात पे, ठीक है, वो जब तक बात ही नहीं करेंगे उनका झगड़ा सॉल्व नहीं होगा, कोई भी उसमें जो है वो सोल्यूशन हमें नहीं मिलेगा। लेकिन जब तक बात कही, ठीक है, उन्होंने बात कर ली, दो लोगों की लड़ाई हुई, लड़ाई के बाद उन्होंने बात कर ली, बात क्या सिर्फ बोलने से उनका जो इशू है वो रिजॉल्व हो जाएगा? कभी नहीं। जब तक वो एक दूसरे की सुनेंगे नहीं, एक दूसरे की सुन के उसे आंसर नहीं करेंगे, तो उनका जो कॉन्फ्लिक्ट है, उनका जो इशू है वो रिजॉल्व नहीं हो पाएगा, ठीक है। And the last point is leadership. जो अच्छे लीडर्स होते हैं वो हमेशा अच्छे लिसनर्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि जो लीडरशिप की जो पोस्ट होती है इसमें हमें ना सिर्फ बोलना होता है बल्कि दूसरों की सुननी भी होती है, ठीक है, दूसरों की सुन के उस पर अमल भी करना होता है बाज़ औक़ात। तो क्या है कि अच्छा लीडर बनने के लिए अच्छा listener होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम अच्छा लीडर बनना चाहते हैं और अच्छे listener नहीं हैं तो कहीं ना कहीं हम कुछ चीज़ों में लैक ज़रूर करेंगे, ठीक है। अब आपको ये समझ आ गई कि listening क्या है, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। चलें, समझ आ गई, ये listening है, उसकी इम्पोर्टेंस भी है। तो अब जो मेन चीज़ आ गई वो ये हुई ना कि उसकी टेक्निक्स क्या हैं, ठीक है, listening को हम इम्प्रूव कैसे करें। उन टेक्निक्स पे जाने की तरफ आ, जाने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक सिनेरियो देती हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल, दो लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे आप देखें, एक पर्सन आया, एक गर्ल बैठी हुई है, वो अपने लैपटॉप पे कुछ काम कर रही है, ठीक है। आ, वो पर्सन आया, उसने कहा you know I have been overwhelmed at work today, कि मैं आज जो है ना वो बहुत ज़्यादा एट वर्क लेटली, सॉरी, कि आजकल ना मैं काम में बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म्ड हूँ, बहुत ज़्यादा थकावट हो रही है मुझे, बहुत ज़्यादा you know problems face करनी पड़ी पड़ रही हैं, ऐसी these kind of things ना उसने आके बोला। लड़की जो है वो बजाय लैपटॉप को बंद करने के या उसकी तरफ अट्रैक्टिव होके या अटेंटिव होके सुनने की बजाय वो बस कह देती है हाँ या that sounds tough.
मतलब उसने इस तरह से रिस्पॉन्स कर दिया, ठीक है, जो शो कर रहा है कि वो बंदी जो है वो ठीक से आपकी बात को नहीं सुन रही है। तो उससे क्या होगा, वो पर्सन सिंपली यही कहेगा never mind, forget I said anything, कि वो कहते हैं चलें छोड़ें इस बात को, भूल जाएं कि मैंने कुछ कहा है, ठीक है। लड़की वैसे ही डिस्ट्रैक्टेड वे में कह देती है ओके, then उसे समझ आती है अच्छा वो पर्सन तो शायद बुरा मान के जा रहा है, then wait what, लेकिन वो कहने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस सिनेरियो से हमें क्या समझ आ रही है कि जब हम एक्टिवली किसी को रिस्पॉन्स नहीं करेंगे, किसी को सुनेंगे नहीं, तो उससे क्या होगा कि हमारे जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनके बढ़ने के चांसेस हैं, हमारे जो relationships हैं उनके ख़राब होने के चांसेस हैं, ठीक है, हमारा जो इमेज है उसके ख़राब होने के चांसेस हैं। तो बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स हैं वो इसी वजह से पैदा होती हैं, ठीक है। एंड it's proven thing कि बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो ना सुनने की वजह से पैदा होते हैं, ठीक है, कि हम एक्टिवली अटेंटिवली किसी को सुनते ही नहीं हैं, तो जब तक सुनेंगे नहीं तब तक प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होंगी, ठीक है। सो अब हम चलते हैं टेक्निक्स की तरफ, that how to become a better listener, कि एक अच्छा सुनने वाला कैसे बना जाए, ठीक है। Very first thing is avoid distractions. सबसे पहले जितनी भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनसे दूर हो जाएं, उन्हें तर्क कर दें। फॉर एग्जांपल हमने जो पिछला सिनेरियो देखा था उसमें जो लड़की लैपटॉप खोल के बैठी थी, तो आप जैसे ही अगर आप चाहते हो कि आप अच्छे लिसनर बनो, आप कोई पर्सन आया है, आप लैपटॉप को बंद कर दो थोड़ी देर के लिए, ठीक है, आप उसकी बात सुन लो, उसे आंसर कर लो, उसके बाद अपना काम रिज्यूम कर लो, ठीक है। आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो, फ़ोन को थोड़ी देर के लिए रख दो। आप कोई भी काम कर रहे हो, आप लिख रहे हो, पढ़ रहे हो, कुछ भी, अगर आपको एक अच्छा लिसनर बनना है तो आपने क्या करना है कि कोई अगर आपसे बात करता है तो आपने अपनी जो डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको अवॉइड करके उस बंदे को एक्टिवली सुनना है और उसे आंसर करना है। Second point is make eye contact. उस पर्सन के साथ आई कांटेक्ट बनाएं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई कांटेक्ट बनाना दोनों चीज़ों में इंपॉर्टेंट है, स्पीकिंग में भी और listening में भी। स्पीकिंग करते हुए, कुछ भी बोलते हुए आपको पता होगा कि ये जो डिबेटिंग और ये जो सारी चीज़ें होती है, स्पीकिंग, स्पीकर्स जो सारे हमारे होते हैं, सोशल वर्कर्स और ये वो सब कुछ, तो क्या होता है कि वो कुछ भी बोल रहे होते हैं ना, तो वो आई कांटेक्ट लाजमी मेंटेन रखते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है कि वो पर्सन जो है वो सबको इंगेज कर रहा है। और इसी तरह सुनने वाला जब आई कांटेक्ट बनाएगा तो उससे क्या होगा कि जो आपका स्पीकर है उसे ये लगेगा, उसे ये फील होगा कि वो बंदा बहुत एक्टिवली आपको सुन रहा है, ठीक है, विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन वो फुल अटेंटिव होके आपकी बात को सुन रहा है। और वो उससे क्या होगा कि वो जो उस पर्सन है, वो जो बोलने वाला है, उसका एक तो कॉन्फिडेंस बहुत इंक्रीज़ हो जाएगा और आपका चांसेस हैं कि आपका एक अच्छा रिलेशन बिल्ड हो उस पर्सन से।
Third point is avoid interrupting. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिलीव मी। बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि हम बात कर रहे होते हैं, ठीक है, क्या होता है कि जो बंदा बोल रहा है, हम क्या करेंगे, उसकी उसने बोलना स्टार्ट किया, हमने उसकी कुछ बातें सुनी, दो तीन बातें सुनी और अभी वो बोल रहा है और हम उसे इंटरप्ट करना शुरू कर देते हैं। इंटरप्ट मतलब उसकी रुकावट बनना शुरू कर देते हैं, ठीक है। हम कहने लग जाते हैं कि जी आ, अच्छा आ, उसने कोई बात की तो हम फ़ौरन से कह देते हैं अच्छा उस बात को छोड़ें मुझे ये बताएं, अच्छा ये छोड़ें ये वाली बात करते हैं। तो ये बहुत ही बैड साइन होता है, बिलीव मी। ये बहुत ही एक नेगेटिव वाइब क्रिएट करता है, एक नेगेटिव एनर्जी को जनरेट करता है, ठीक है। किसी को भी इंटरप्ट नहीं करना आपने, अगर आप अच्छा लिसनर बनना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, अगला पर्सन जो बात कर रहे हैं उसे बात को कंप्लीट करने देना, थोड़े सी थोड़े से पेशेंस का मुजाहरा करें, थोड़ा सा सब्र तहम्मुल से काम लें, उसकी पूरी बात सुन लें, उसके बाद उसे इंटरप्ट करें, इंटरप्ट नहीं करें बल्कि उसके बाद उसे आंसर करें, ठीक है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट है practice active listening. Active listening क्या होता है कि आपने क्या करना है, पर्सन जो आपको बोल रहा है, आपको कुछ भी समझा रहा है, फॉर एग्जांपल, ठीक है, कोई भी टॉपिक समझा रहा है, तो दरमियान में थोड़ी देर बाद जब वो थोड़ा सा पॉज ले तो आपके ने कह देना है yeah right tell me more about it, या एग्जैक्टली जी ठीक है ओके। मतलब इस तरह से आपने आ, कुछ स्पेसिफिक या शॉर्ट से वर्ड्स बोलते रहना, उससे क्या होगा कि अगले पर्सन जो है वो जो बोलने वाला है उसे ये लगेगा कि वाकई आप एक्टिव होके सुन रहे हो, ठीक है, आप सुन रहे हो तभी आप उसे थोड़ा सा रिस्पॉन्स भी कर रहे हो साथ ना, तो ये एक बेस्ट वे होता है। जो लास्ट हमारे पास आज की टेक्निक है, it's ask open ended questions. यानी आप ओपन एंडेड क्वेश्चंस पूछिए, मतलब आपको वो समझा रहे हैं ना कुछ, तो आप दरमियान में उससे सवालात करते रहें, कुछ भी समझा रहे हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको एक टॉपिक समझा रही हूँ that what is listening, why is it importance, कुछ मैंने टेक्निक्स बता दी, तो आपने कुछ क्वेश्चंस करने हैं इन रिटर्न मुझसे, ठीक है। वो क्वेश्चन करने से क्या होगा कि मुझे ये चीज़ फील होगी कि आप बहुत एक्टिवली सुन रहे हो मुझे, क्योंकि आप तभी क्वेश्चन करेंगे ना जब आपने पिछली बात को एक्टिवली सुना हो। जब एक्टिवली सुनेंगे तो उसके बाद नेक्स्ट आप क्वेश्चन करें और उससे क्या होगा कि ये चीज़ प्रूव करेगी कि आप एक अच्छे लिसनर्स हैं। सो ये वाली जो यहाँ पे टेक्निक्स हैं इन्हें लाजमी अप्लाई करें, ठीक है। और बिलीव मी ये प्रूवन टेक्निक्स हैं, इसके बाद आपको लाजमी आप एक अच्छे लिसनर बन जाएंगे और आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा इससे। So if you have any query you can ask me in the comment box और you can ask me in the group also. So मैं लाजमी आपको आंसर करूँगी। So take care for the next time and until next time happy listening. Thank you.